लंबे समय से भारतिय क्रिकेट टीम से दूर चल रहे क्रिकेटर रुर्फान पठान ने शनिवार को क्रिकेट के सभी फॉर्मिट से सन्यास ले लिया है उन्होंने रिटार्मेंट का एलान करते हुए कहा कि आज मैं सभी तरह की क्रिकेट से सन्यास ले रहा हूँ ये मेरे लिए एक भावुक पल है लेकिन ये ऐसे पल हैं जो हर एक खिलारी की जिदगी में आता है छोटी जगह से हूँ और मुझे सचन तैंदुलकर और सौरव गांगुली जैसे महान खिलारीों के साथ खेलने का मौका मिला है जिसकी हर किसी को तमन्ना होती है इस दोरान इर्फान पठान ने कहा कि मैं उन सब ही साथियों, कोचों और सपोर्ट स्टाफ का शुक्रिया करना चाहता हूँ जिन्होंने मुझे हमेशा सपोर्ट किया मैं इस खेल को अफीशली छोड़ रहा हूँ जो मुझे सबसे अधिक प्यारा है इर्फान पठान ने टीम इंडिया के लिए 39 टेस्ट में 100 विकेट, 120 वंडे में 173 विकेट और 24 टी 20 मुकाबलों में 28 विकेट लिए अपने करियर में उन्होंने जहां पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट मैच में हैट्रिक लिए तो वही 2007 में भी टी 20 विश्व कप के फाइनल में पाकिस्तान के खिलाफ ही भारत को जिताने में महतुपून फूमिका निभाई आईपेल में भी इर्फान पठान काई टीमों के लिए खेले और 103 मैच में 80 विकेट लिए इर्फान पठान ने अपना पहला अंतरास्ट्रिया मैच साल 2013 में 12 दिसंबर को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला था जबके अंतरास्ट्रिया मैच साउथ अफरिका के खिलाफ 2 अक्टूबर 2012 को खेला था न्यूज स्टेस